हेलो दोस्तों, welcome back. एक बार फिर से खुश आमदीद और इस्तकबाल है आप तमाम लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल के अंदर। आइए बात करेंगे इस वीडियो के अंदर हम लोग कि बिहार के अंदर जो असेंबली इलेक्शन होगा उसके अंदर AIMIM को कितना फ़ायदा हो सकता है महागठबंधन के अलावा और महागठबंधन में शामिल होने के बाद या किसी और पार्टी के साथ गठबंधन करने के बाद AIMIM को कितना फ़ायदा हो सकता है, कितना नफ़ा और नुकसान हो सकता है, कितने सीटों पर जीत और हार हो सकती है। आइए इसके बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर चर्चा करते हैं। ये बात तो बिल्कुल तय है कि इस बार बिहार के अंदर AIMIM के ऊपर जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस बार जो मेहनत है वो काबिल तारीफ़ है। बहुत सारे लोग, चाहे वो कंचन देवी हो, चाहे मरगूब आलम हो, इस तरीके की एक लंबी फहरिस्त है जो बहुत सारे अलग अलग पार्टी के जो कार्यकर्ता हुआ करते थे, मुख्य आदमी हुआ करते थे, चाहे वो कांग्रेस के हो, चाहे वो आरजेडी के हो, चाहे किसी जदयू के हो, चाहे किसी और पार्टी के हो, वो जो है AIMIM के अंदर जो है सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं, ज्वाइन कर रहे हैं AIMIM को। ये एक अच्छा संकेत है, ये एक अच्छा सिंबल है कि बिहार के अंदर जो है ये अच्छा परफॉर्मेंस होने वाला है, देने वाला है AIMIM के पार्टी। लेकिन अब ये देखना होगा कि सिर्फ ये जो परफॉर्मेंस है, ये जो एक अच्छा प्रदर्शन की उम्मीद है, ये जो रिजल्ट है, ये सीमांचल तक ही महदूद रहता है या फिर पूरे बिहार के अंदर जो है निकल कर उतना ही परफॉर्मेंस देंगे जितना सीमांचल के अंदर। हालांकि ये दावा ज़रूर किया जा रहा है कि जिस तरीके से कुछ लोग शिकवा कर रहे हैं कि सीमांचल के अंदर ज़्यादा मेहनत हो रही है, सीमांचल के बाहर शायद थोड़ा सा कम उसके कंपैरिजन में, लेकिन फिर भी AIMIM का ये दावा है कि सीमांचल के बाहर भी उतना ही मेहनत हो रहा है जितना सीमांचल के अंदर। ये वक्त ही बताएगा कि क्या होता है, कितना रिजल्ट किधर से निकल कर आता है। लेकिन बात करेंगे हम लोग, अगर महागठबंधन के अंदर या फिर किसी और के साथ गठबंधन नहीं बनाती है तो उस केस में AIMIM की पार्टी कितने सीटों पर जीत सकती है। कुछ लोगों का ये भी कहना है अस्सी सीटों का दावा कर रहे हैं, कुछ सौ का दावा कर रहे हैं, कुछ चालीस का दावा कर रहे हैं। दावा तो खैर बहुत कुछ करते हैं और करना भी चाहिए, सबका अपना अपना ओपिनियन है। हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में के अंदर हमारा क्या ओपिनियन है और आप उन उस ओपिनियन को कमेंट्स के ज़रिए आप बताएंगे कि कितना एग्री करते हैं या कितना मुत्तफिक है मेरे इस ओपिनियन पर। आइए बात करते हैं, अगर ये अकेले चुनाव लड़ती है बिहार के अंदर, ये अब AIMIM किसी के सहारा नहीं लेती है बिहार के अंदर और पूरे बिहार के अंदर अपना कैंडिडेट उतारती है, तो उस केस में जो बिहार के अंदर जो जीत हासिल होगी AIMIM की पार्टी की, उस जीत की अगर बात की जाए तो वो जो जीत होगी बिहार के अंदर वो पंद्रह से बीस सीटों पर हो सकती है। हालांकि कुछ लोग ये ज़रूर कह रहे हैं कि अस्सी सौ ये, लेकिन मेरा ओपिनियन अगर हम बता रहे हैं, हम अपना ओपिनियन दे रहे हैं, उस ओपिनियन के हिसाब से पंद्रह से बीस सीट इतना ही ला सकती है AIMIM बिहार के अंदर, पूरे बिहार के अगर मैं, हालांकि ज़्यादातर वो बिहार से, सीमांचल से बाहर शायद ही कुछ ज़्यादा सीटों पर आपको जीत हासिल देखने को मिल सकता है। अभी के सिचुएशन, अभी के सिनोरियो के हिसाब से मैं बातें कर रहा हूँ, सीमांचल के अंदर ज़्यादा है और वो पंद्रह से बीस सीटों तक ही जो है वो जीत दिला सकती है AIMIM की party. लेकिन अगर किसी के साथ गठबंधन करती है तो उस केस में क्या होगा कि जो AIMIM जितना सीटों पर अपना उम्मीदवार उतारेंगे वो शायद कम हो जाएंगे, नंबर ऑफ जो शेयरिंग सीट है वो शायद कम होगी। वो होना ही है क्योंकि वहाँ पर सबका अपना अपना एक लिमिट होगा, सबका ही एक बंटवारा होगा, तो वो पूरे बिहार पर तो नहीं उतारेंगे AIMIM, ये बात भी फिक्स होगा। तो उस केस में जितने भी इनको सीट मिलती है, तीस सीट या पच्चीस सीट या बीस सीट, लेकिन उस केस में जो है वो नंबर ऑफ जो विनिंग परसेंटेज वो बढ़ जाते हैं। और वहाँ पर आप ये देख सक दिखा मतलब इतना बता सकते हैं कि वहाँ पर अगर गठबंधन महागठबंधन के अंदर शामिल होते हैं तो शायद ये बीस प्लस ज़्यादा सीटों पर जो है जीत हासिल कर सकती है AIMIM की party. ये बात बिल्कुल ऐसा ही मानी जा रही है। तो अब ये देखना होगा कि क्या होता है, किसमें ये महागठबंधन के अंदर शामिल होता है या नहीं होता। हालांकि अभी बातें ज़रूर चल रही है, ये चीज़ें निकल कर आ रही है AIMIM के खेमे से कि नहीं हमारी बातें हो रही है, कुछ लोग इस बात पर मुत्तफिक भी है, जबकि कुछ लोग जो है इसको शायद थोड़ा सा आना कर रही है और शायद अभी तो कन्फ्यूज़न में है। लेकिन ये भी रिजल्ट आना बाकी है, ये जुलाई के लास्ट तक में सब पता चल जाएगा कि किस कौन सी party किसके साथ गठबंधन के अंदर शामिल होगी या नहीं होगी। लेकिन इतना तय है कि अगर ये गठबंधन के अंदर शामिल होती है तो शायद इनको ज़्यादा फ़ायदा होगा मेरे हिसाब से, और शायद आप लोगों के भी हिसाब से ज़्यादा फ़ायदा होगा पूरे बिहार के हिसाब से अगर बातें की जाए, क्योंकि बिहार के अंदर दो तरीके का हमेशा पॉलिटिक्स होता है। एक सीमांचल के अंदर एक अलग तरीका ही पॉलिटिक्स होता है और सीमांचल के बाहर जो एक अलग तरीके की लहर चलती है। तो सीमांचल के अंदर जो है वो चाहे गठबंधन के अंदर शामिल हो या ना हो AIMIM की party, जीत उनकी जो है अच्छी खासी होगी। और इस बात से शायद इस चीज़ को जो है शायद संकेत भी मिल चुका है अपोजिशन वाले को। इसलिए सीमांचल के अंदर बहुत मेहनत भी है, सीमांचल के अंदर लोग जुड़ भी रहे हैं और बेशुमार लोग जुड़ रहे हैं, डेली बेसिस पर बहुत सारे लोग सदस्यता हासिल कर रहे हैं। तो ये एक अच्छा संकेत है और अच्छी चीज़ें भी है AIMIM के लिए, वहाँ के लोगों के लिए उत्साह भी है, जोश भी है। लेकिन अब ये देखना होगा कि क्या होता है, रिजल्ट क्या रहता है। आप क्या कहते हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, Jai Hind. जो नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.